नमस्कार दोस्तों, examophobia के परफेक्ट सेवन साप्ताहिक समसामयिकी कार्यक्रम में आप सभी लोगों का स्वागत है। इसके तहत हम लोग 8 नवंबर से 15 नवंबर 2020 के बीच के करंट अफेयर पर चर्चा करेंगे। आज के हॉट टॉपिक हैं, चीन ने लॉन्च किया दुनिया का पहला सिक्स जी उपग्रह। दूसरा है विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम 2010। तीसरा है आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच शांति समझौता। चौथा है मुंबई इंडियंस ने जीता पांचवी बार आईपीएल खिताब। और अगला है सिक्किम में भी होगा केसर का उत्पादन। साथ इसके साथ ही थर्टी प्लस एमसी पे भी चर्चा करेंगे और साथ ही उनके डिस्क्रिप्शन पे भी चर्चा करेंगे। और आज का मुख्य मुद्दा होगा बिहार चुनाव 2020। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर पहला है, जम्मू और कश्मीर के अलावा किस राज्य के यंग यांग क्षेत्र में केसर का उत्पादन किया जा रहा है? किस राज्य के यंग यांग क्षेत्र में केसर का उत्पादन किया जा रहा है? तो ये जो यंग यांग क्षेत्र पड़ता है ये कहाँ पर है? ये जो है सिक्किम में है। सी आंसर सही है। कश्मीर घाटी की केसर की महक अब पूर्वोत्तर तक भी फैलेगी। केंद्र सरकार ने पूर्वोत्तर क्षेत्र में केसर की खेती के लिए अनुकूलता का पता लगाने के लिए एक परियोजना पर काम भी शुरू कर दिया है, जो अपने प्रयोग में सफल रहा है। इसके तहत कश्मीर से उत्तर पूर्व राज्य के सिक्किम के दक्षिणी भाग यांग यांग में केसर के पौधों में अब फूल लगने शुरू हो गए हैं, इसलिए वहाँ भी अब केसर की खेती की जा सकेगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, नासिका बत्राचस सह्याद्रिसिस नामक एक दुर्लभ प्रजाति है, ये प्रजाति किसकी है? तो दूसरे का सही जवाब है बी आंसर, मेढक की प्रजाति है ये। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीसरा, भारत ने जीएमसीपी के लिए किस देश को 500 मिलियन डॉलर का पैकेज प्रदान किया है? जीएमसीपी के लिए किस देश को 500 मिलियन डॉलर का पैकेज प्रदान किया है? तो ये पैकेज जो है किसे प्रदान किया गया है? मालदीव को प्रदान किया गया है। हाल ही में भारत सरकार ने मालदीव की आर्थिक सहायता के लिए 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर और ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय सहायता देने की घोषणा की है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौथा, पंद्रहवें वित्त आयोग ने किस पंद्रहवें वित्त आयोग ने किन वित्त वर्षों के लिए अपनी रिपोर्ट सौंपी है? तो इसका सही जवाब क्या है? इसका चौथे का सही जवाब है सी आंसर, 2021-22 से 25-26 के लिए पंद्रहवें वित्त आयोग ने अपनी रिपोर्ट सौंपी है। इस रिपोर्ट में पाँच वित्त वर्ष यानी 2021-22 से 25-26 तक के लिए सिफारिशें की गई हैं। वित्त वर्ष 2020-21 के लिए पंद्रहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट दिसंबर 2019 में राष्ट्रपति को सौंपी गई थी, जिसे सरकार ने एक्शन टेकन रिपोर्ट के साथ संसद में पेश किया था।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित में से किसे जनरल असेंबली के सहायक अंग प्रशासनिक और बजटीय प्रश्न पर संयुक्त राष्ट्र सलाहकार समिति के लिए चुना गया है? तो किसे चुना गया है? तो इसका सही जवाब है ए आंसर, विदिशा मैत्रा को जो है जनरल असेंबली के सहायक अंग प्रशासनिक और बजटीय प्रश्न पर संयुक्त राष्ट्र सलाहकार समिति के लिए चुना गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस देश ने आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच एक शांति समझौते की मध्यस्थता की है? तो इसका सही जवाब है डी आंसर, रूस ने नागोर्नो काराबाख क्षेत्र को लेकर पिछले डेढ़ महीने से भीषण जंग में उलझे आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच अब युद्ध विराम लग चुका है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने मध्यस्थता करते हुए दोनों देशों को युद्ध विराम के लिए राजी भी कर लिया है। नेक्स्ट है question number seven, Kabartal wetland Ramsar स्थल किस राज्य में स्थित है? तो सातवें का सही जवाब है डी, बिहार में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ, infrastructure viability gap funding scheme में सार्वजनिक निजी भागीदारी को वित्तीय सहायता स्कीम किसके लिए है? Infrastructure viability gap funding scheme में सार्वजनिक निजी भागीदारी को वित्तीय सहायता स्कीम किसके लिए लागू की गई है? तो ये जो है इकोनॉमिक और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए लागू किया गया है। सी आंसर सही है। नेक्स्ट है question number nine, Sheikh Khalifa bin Salman Al Khalifa, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस देश के सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहे हैं? तो नौवें का सही जवाब है सी आंसर, बहरीन के सबसे लंबे समय तक जो है प्रधानमंत्री रहे हैं। बहरीन के प्रिंस खलीफा बिन सलमान अल खलीफा, जिनका चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। सलमान अल खलीफा दुनिया में अब तक के सबसे लंबे कार्यकाल वाले प्रधानमंत्री के रूप में याद किए जाएंगे। उन्हें उन्नीस सौ इकहत्तर में बहरीन की स्वतंत्रता के बाद से देश के प्रधानमंत्री का पद संभाला हुआ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दस, नवंबर 2020 में किस राज्य विधानसभा ने सरना कोड पर एक प्रस्ताव पारित किया है? सरना कोड पर एक प्रस्ताव पारित किया है। तो दसवीं का सही जवाब है सी, झारखंड। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, सुर सरोवर नामक नया रामसर स्थल किस राज्य में स्थित है? इसका सही जवाब है सी आंसर, उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह, बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन है बारहवीं विधान पहला कथन है, सत्रहवीं विधानसभा के सदस्यों का चुनाव करने के लिए आयोजित किया गया था। ये कथन बिल्कुल सही है। ये जो है सत्रहवीं विधानसभा के चुनाव थे। अगला है, कुल दो सौ तैंतालीस सीटों के लिए तीन चरणों में चुनाव, ये भी सही है। बीजेपी अकेली सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, ये गलत है। इसमें जो है आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी है। ठीक है, तो जो है पहला पहला और दूसरा कथन सत्य है, सी आंसर सही होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, नवंबर 2020 में भारतीय सेना ने किस देश को पूरी तरह से प्रशिक्षित 20 सैन्य घोड़े और बारूदी सुरंग का पता लगाने वाले 10 कुत्ते प्रदान किए हैं? तो तेरह का सही जवाब है डी आंसर, बांग्लादेश को भारत ने प्रदान किए हैं। भारत बांग्लादेश के द्विपक्षीय संबंधों को और मजबूत करने के प्रयासों के तहत भारतीय सेना ने बांग्लादेश सेना को उपहार के रूप में पूरी तरीके से प्रशिक्षित 20 सैन्य घोड़े और बारूदी सुरंग का पता लगाने वाले 10 कुत्ते प्रदान किए हैं, जिन्हें भारतीय सेना की remount and veterinary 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 corps से प्रशिक्षित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन से कथन आईपीएल के तेरहवें संस्करण के बारे में सही हैं? मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल को हराकर पांचवी बार खिताब जीता है, ये बिल्कुल सही है। फाइनल मुकाबला दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला गया, ये भी सही है। केएल राहुल ने ऑरेंज कैप जीता जबकि कैगिसो रबाडा ने पर्पल कैप जीता, मतलब यानी तीनों ही कथन सही है, डी ऑप्शन सही होगा यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत में हिम तेंदुए की आबादी की पहली जनगणना सर्वप्रथम किस राज्य ने शुरू की है? हिम तेंदुए की सर्वप्रथम जनगणना उत्तराखंड ने शुरू की है। बाकी सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश यहाँ भी हिम तेंदुए पाए जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह, नवंबर 2020 में गिद्ध पर्यावासों का सर्वेक्षण किस राज्य में शुरू हुआ है? गिद्ध पर्यावासों का सर्वेक्षण किस राज्य में शुरू हुआ है नवंबर 2020 में? तो 16 का सही जवाब है सी आंसर, मध्य प्रदेश में शुरू हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह है, वगीर के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? ये भारतीय नौसेना की तीसरी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी है। ये तीसरी नहीं पांचवी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी है, यानी ये कथन गलत है। अगला है, ये भारत में बढ़ रही छह कलवारी श्रेणी की पनडुब्बियों का हिस्सा है, ये कथन बिल्कुल सही है। ये जो है फ्रांसीसी नौसेना रक्षा और ऊर्जा कंपनी डीसीएनएस द्वारा डिजाइन की गई पनडुब्बियों को भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट 75 के हिस्से के रूप में बनाया गया है, ये भी कथन सही है। यानी कथन जो है बी, इसमें आंसर बी सही होगा, दूसरा और तीसरा कथन सत्य है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, किस देश में विश्व स्वास्थ्य संगठन के global centre of traditional medicine की स्थापना की जाएगी? किस देश में विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा global centre of traditional medicine की स्थापना की जाएगी? इसका सही जवाब है डी आंसर, भारत में जो है इसको चुना गया है। डब्ल्यू एच ओ ने global centre for traditional medical की स्थापना करने के लिए भारत को चुना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम एफ सी आर ए दो हज़ार दस के तहत अधिसूचित नए नियमों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन विदेशी धन प्राप्त नहीं कर सकते हैं? तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए आंसर, मीडिया से जुड़े व्यक्ति जो है विदेशी धन प्राप्त नहीं कर सकते। इस अधिनियम के तहत विधायिका और राजनीतिक दलों के सदस्य, सरकारी अधिकारी, न्यायाधीश तथा मीडिया कर्मी आदि को किसी भी प्रकार के विदेशी अंशदान प्राप्त करने से प्रतिबंधित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बीस, किस देश ने दुनिया का पहला सिक्स जी उपग्रह लॉन्च किया है? किस देश ने दुनिया का पहला सिक्स जी उपग्रह लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है ए आंसर, चीन ने दुनिया का सबसे पहला सिक्स जी उपग्रह लॉन्च किया है। चीन ने दुनिया के पहले सिक्स जी एक्सपेरिमेंटल उपग्रह को अंतरिक्ष में भेजा है। यह सिक्स जी उपक्रम उन तीन चीनी उपग्रहों में से एक था जिसे अर्जेंटीना की कंपनी सेटलॉजिक द्वारा विकसित दस वाणिज्यिक रिमोट सेंसिंग उपग्रह के साथ सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। यह चीन की लॉन्ग मार्च श्रृंखला का तीन सौ इक्यावन रॉकेट था। रिपोर्ट के अनुसार यह तकनीक 5G की तुलना में सौ गुना तेज है। सिक्स जी संचार परिरक्षण उपग्रह को बारह अन्य उपग्रहों के साथ कक्षा में लॉन्च किया गया था। उपग्रह में प्रौद्योगिकी भी है जो फसल आपदा निगरानी और जंगल की आग की रोकथाम के लिए उपयोग की जा सकेगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, आत्मनिर्भर भारत 3.0 घोषणा के तहत घर खरीदने वालों के लिए सर्किल रेट और एग्रीमेंट वैल्यू के बीच अंतर को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? सर्किल रेट और एग्रीमेंट वैल्यू के बीच अंतर को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो इसका सही जवाब है बी आंसर, बीस प्रतिशत कर दिया गया है। आत्मनिर्भर भारत 3.0 के तहत घर खरीदना होगा आसान। वित्त मंत्री ने सर्किल रेट पर इनकम टैक्स की छूट को बढ़ाकर 20 प्रतिशत किया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने हाउसिंग सेक्टर को राहत देते हुए घर खरीदने वालों और डेवलपर्स को इनकम टैक्स में बड़ी छूट दी है। घर खरीदने पर सर्किल रेट की छूट 10 प्रतिशत से बढ़ाकर 20 प्रतिशत कर दिया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, नवंबर 2020 में अंतर्देशीय जल व्यापार और पारगमन मार्ग के मार्ग के लिए प्रोटोकॉल पर बांग्लादेश से पहला वाणिज्यिक शिपमेंट कहाँ प्राप्त हुआ? सही जवाब है सी आंसर, करीमगंज में प्राप्त हुआ।
ये असम में पड़ता है। भारत ने 9 नवंबर 2020 को बांग्लादेश से पानी के मार्ग के माध्यम से पहला वाणिज्यिक शिपमेंट प्राप्त किया। शिपमेंट को अंतर्देशीय जल व्यापार और पारगमन मार्ग के लिए प्रोटोकॉल पर असम के करीमगंज से प्राप्त किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेईस, भारत का पहला चंदन संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जा रहा है? पहला भारत का चंदन, भारत का पहला चंदन संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो ये जो है मैसूर में स्थापित किया जा रहा है। डी आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौबीस, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किनके एक सौ इक्यावनवीं जयंती समारोह के अवसर पर स्टेच्यू ऑफ पीस का अनावरण किया? स्टैच्यू ऑफ पीस का अनावरण किया। तो इसका सही जवाब है ए आंसर, श्री विजय वल्लभ सुरेश्वर जी महाराज की एक सौ इक्यानवीं जयंती समारोह के अवसर पर स्टैच्यू ऑफ पीस का उद्घाटन किया। अगला है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, किस महासागर में त्रिस्तान दा कुन्हा नामक विशाल समुद्री संरक्षित क्षेत्र आरंभ किया गया है? तो ये, ये जो है इसका सही जवाब है सी आंसर, हिंद महासागर में जो है त्रिस्तान दा कुन्हा नामक विशाल समुद्री संरक्षित क्षेत्र आरंभ किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, किस राज्य ने राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 समारोह में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? किस राज्य ने राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 समारोह में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? इसका सही जवाब है ए आंसर, तमिलनाडु ने इस पुरस्कार में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, हाल ही में किस फार्मूला वन ड्राइवर ने टर्किश ग्रां प्री खिताब को जीतकर अपना सातवां विश्व चैंपियनशिप खिताब जीत लिया है? तो इसका सही जवाब है ए आंसर, लुइस हैमिल्टन ने ये फार्मूला वन चालक मर्सिडीज टीम के टर्किश ग्रां प्री खिताब अपने नाम कर लिया है। हैमिल्टन का यह सातवां विश्व चैंपियनशिप खिताब है। उन्होंने इसके साथ ही जर्मनी के दिग्गज माइकल शूमाकर के सबसे ज़्यादा बार विश्व चैंपियनशिप खिताब जीतने के रिकॉर्ड की भी बराबरी कर ली है। हैमिल्टन की इस सीजन की यह दसवीं जीत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, सौमित्र चटर्जी जिनका हाल ही में निधन हो गया के बारे में कौन सा विकल्प सही नहीं है? पहला है उन्होंने सत्यजीत रे की अपूर्व संसार के साथ अभिनय की शुरुआत की, यह कथन बिल्कुल सही है। उन्होंने कभी राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार नहीं जीता है, ये गलत है कथन, यानी यही सही है, बाकी ये सही है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार भी मिल चुका है उन्हें और फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार लीजन ऑफ ऑनर से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतीस, ऑपरेशन थंडर 2020 के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? यह पहला कथन है, यह ऑपरेशन पर्यावरणीय अपराधों से संबंधित है, यह भी कथन सही है।
दूसरा है, यह इंटरपोल और विश्व सीमा शुल्क संगठन के समन्वय से संचालित किया जाता है, ये भी सही है। तीसरा नंबर है, इस ऑपरेशन के तहत इंडिया कस्टम्स ने संयुक्त अरब अमीरात भेजे जा रहे लाल चंदन की शिपमेंट को जब्त किया है। ये तीनों ही कथन सही है, यानी डी आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीस, किस राज्य ने ऑयल पाम परियोजना की शुरुआत की है? तीस का सही जवाब है बी आंसर, मणिपुर ने ऑयल पाम परियोजना की शुरुआत की है।
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।